प्रिया प्लांट करने वाली है वाम और मारना चाहेगे दिया को अब ये देखना होगा कि रतन दिया को बचा पाते हैं नहीं आखिर क्या है ये बूरा माजरा चलिए हम आपको बताते हैं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि किस तरह से रतन और दिया इस मिशन पर जुड़ चुके हैं कि आखिर पता लगाया जाए कि उनका असली दुश्मन है कौन रतन हर एक मुम्किन कोशिश कर रहे हैं असली कल्पिट को ढून निकालने में लेकिन वहीं छोटी ठकरवाइन सारा इल्जा मर देती है दिया के माथे पर जिसके बाद रतन को भी ये लगने लगता है कि हो ना हो दिया ही उनकी असली दुश्मन है क्योंकि जिस तरह से एक छोटी ठकरवाइन इस बात को साबित करती है कि दिया ने रतन से शादी सिफ अपने निजी मकसद के वज़से की थी और सिफ आयाशी करने के लिए की थी इस बात का रतन को यकिन होने लगता है और साथ ही रतन दिया को सजा भी देते हैं और दिया भी चुपचाप रतन की दी हुई सजा को भुगतने के लिए तयार होती है लेकिन इसके बाद ही हम देखेंगे कि किस तरह से रतन के सारे शक दूर हो जाते है और उन्हें ये पता चल जाता है कि दिया ने ऐसा कुछ नहीं किया है तभी प्रिया दिया से नाराज होकर एक बाउम प्लांड करती है क्योंकि प्रिया चाती है कि दिया को किसी भी हाल में खतम करते हैं तो इसी के शर्ते हम देखेंगे कि किस तरह से प्रिया नारिल के अंदर बॉम रखेगी अब ये देखना वाकए दिल्चस्प होगा कि क्या वाकए दिया इस बॉम से अपनी जान गवा बैठेंगी या फिर रतन दिया को बचा लेंगे आपको क्या लगता है शेर कीजिए कमें और टीवी की तमाम ऐसी चटपटिक खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल टीवी प्राइम टाइम